देखो अब करते हैं हम अपना next question, question number 32, class 12th chapter 10, microbes in human welfare. What do you understand by term biocontrol? इसी में एक पार्ट और ऐड कर लेते हैं। What are the side effects of insecticides and pesticides? एक एक करके समझते हैं क्योंकि हमें इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड वर्ड का मीनिंग भी तो समझना है। सो, सबसे पहले हम Biocontrol समझते हैं। इसको अगर दो पार्ट्स में आप ब्रेक करना चाहो तो बायोलॉजिकल कंट्रोल ऐसे समझ सकते हैं। मीन्स एक तो हम कुछ कंट्रोल कर रहे हैं, दूसरा हम बायोलॉजिकली कंट्रोल कर रहे हैं, means with the help of living organisms हम कुछ कंट्रोल कर रहे हैं। सो, देखते हैं क्या कंट्रोल कर रहे हैं। फर्स्ट में हम इसी का आंसर दे देते हैं। इसको हम ऐसे करते हैं जैसे 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, सीबीएसई बोर्ड ने 12th class के पेपर में फाइनली ये पूछ लिया हो। सो हम इसको ऐसे अटेम्प्ट करेंगे। ये ncert की लाइंस से बना है और ये इसके जो आंसर में हम 3 पॉइंट्स लिखने वाला हूँ ये एज it is ncert की लाइंस ही हैं। Biocontrol refers to the use of biological methods for controlling Plant diseases and pests. अब आपको पेस्ट वर्ड का मीनिंग और जानना है। अब हम Biocontrol को तो समझें पहले कि Biocontrol का मतलब क्या है। Biological control means living organisms की मदद से कंट्रोल कर रहे हैं, मीन्स biological methods यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स का यूज़ करके कंट्रोल कर रहे हैं किसको, plant diseases को और पेस्ट को, प्लांट्स के अंदर होने वाली बीमारियों को और प्लांट कोज करने वाले एजेंट्स को। तो पेस्ट का मतलब क्या होता है? प्लांट को डैमेज करने वाला, डैमेज करने वाला ऑर्गेनिज्म। ये एक ऑर्गेनिज्म है, pest means an organism. Crop damaging agent को पेस्ट बोलते हैं, क्रॉप डैमेजिंग एजेंट। जैसे ध्यान करो आप, एक इसी से मिलता जुलता आता है पैथोजन। मैं उसको भी बताता हूँ, यहीं साथ ही साथ बताता हूँ कि पैथोजन क्या होता है। एक वर्ड आता है पैथोजन। पैथोजन का मतलब होता है डिजीज कोजिंग एजेंट। क्या होता है? Disease causing agent. ये दो टर्म ऐसी हैं जो एनसीईआरटी में मेंशन है, लेकिन अगर पूछ लिया जाए इसका मतलब तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। पैथोजन का मतलब है डिजीज कोजिंग एजेंट और पेस्ट का मतलब है क्रॉप डैमेजिंग एजेंट। तो इससे मिलता हुआ ये आया, मैंने बताया आपको। अब पेस्ट का मतलब क्लियर हो गया। इंसेक्टिसाइड, जब भी साइड किसी के पीछे आता है ना, इसका मतलब किल करने के लिए है। इंसेक्ट शब्द आ रहा है तो मीन्स इंसेक्ट को किल करने के लिए है। पेस्टिसाइड पेस्ट को किल करने के लिए है, यानी एक तरफ तो वो ऑर्गेनिजम्स को किल करने की बात कर रहे हैं जो इंसेक्ट्स हैं, एक तरफ वो ऑर्गेनिजम्स को किल करने की बात कर रहे हैं जो क्रॉप को डैमेज कर रहे हैं। ठीक, अब साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड के, उनको देख लेते हैं। सेकंड पॉइंट में इन्हीं को कवर कर लेते हैं। These chemicals are toxic and very harmful for humans as well as animals because they accumulate in body. इनका कोई मेटाबॉलिज्म नहीं होता, ये बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन की तरह ही होते हैं, यानी कि इनका एक तरह से देखें तो इन केमिकल्स का, इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का हमारी बॉडी में, ह्यूमंस की बॉडी में एक बायोमैग्निफिकेशन क्रिएट होता है और ये एक्यूमुलेट होते हैं because they accumulate in body, full stop. एक और इसका साइड इफेक्ट है, these chemicals pollute our environment. Environment में soil है, वाटर रिसोर्स हैं हमारे, खासकर ground water resource, our environment comma fruits comma vegetables, इनको पोल्यूट भी करती हैं। कैसे होता है अब यह देखो। अब ये इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स इंसेक्ट को और पेस्ट को किल करने के लिए होते हैं। तो जो ये इंसेक्ट और पेस्ट हैं और ये डिजीज़ कॉज करने वाले एजेंट, जब फसल बोई जाती है ज़मीन में फसलों के टाइम पे, जैसे अब गर्मियों में धान की फसल बोई जाती है, सर्दियों में गेहूं की फसल बोई जाती है, इन फसलों में या और भी कोई चावल की है और भी कोई मक्का बाजरा किसी भी चीज़ की फसल बोई जाती है तो उनको खाने के लिए इंसेक्ट आ जाते हैं। उनमें, उन प्लांट्स में बीमारी कोज करने के लिए फैक्टर्स, एजेंट्स आ जाते हैं, क्रॉप को डैमेज करने वाले एजेंट्स आ जाते हैं। इन सबको किल करना ज़रूरी होता है ताकि हम अपनी फसल को बचा सकें। तो हम ये सब केमिकल्स यूज़ करते हैं। ये केमिकल्स यूज़ करते हैं तो वो एक्यूमुलेट होते हैं ना, उन पे, उन पे लगे रह जाते हैं, फिर हम उनको खाते हैं। इसीलिए तो कहा जाता है धोकर खाने चाहिए फल सब्जियां। सो ये वही इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड है। बायो कंट्रोल बायोलॉजिकल कंट्रोल है, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म की मदद से है। I hope this is very much clear to you now.